हेलो स्टूडेंट, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं indian constitution को, भारत के संविधान को हम डिस्कस करने वाले हैं कि हमारे जो भारत का संविधान है उसके क्या विशेषताएं हैं, क्यों हमारे लिए वो इतना ज़रूरी है, किन कारणों से हमें इसको पढ़ना है और ये हमारे लिए क्यों काम आने वाला है। ओके, तो बेसिकली जब हम बात करते हैं indian constitution की या भारत के संविधान की, तो हमारे सामने ज़्यादातर बी आर अंबेडकर का, बी आर अंबेडकर के बारे में हम सोचने लग जाते हैं कि उन्होंने ही हमारे भारत के संविधान को बनाया था। तो हम डिस्कस करेंगे कौन-कौन से ऐसे लोग थे जिन्होंने भारत के संविधान को बनाने में अपना योगदान दिया था, किन-किन लोगों का भारत संवि-, भारतीय संविधान को बिल्ड करने में या बनाने में पूरा योगदान रहा था। ओके, तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि भारत के संविधान की क्यों इंपॉर्टेंस है, क्यों महत्वता है। ये क्वेश्चन हर साल एक आपके एग्जाम में पूछा जाता है और कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा कि भारत के संविधान की विशेषताएं बताएं। ओके, या write the feature of Indian constitution, Bharat के संविधान के फीचर बताइए। तो ये जो फीचर है ये हर साल आपके एग्जाम में आते हैं। तो मेरा पर्पज़ आपका यही है मेन मेन कि आपको इस संविधान के जो मेन मेन फीचर है, जो इम्पोर्टेंट, आ, इम, आ, जो विशेषताएं हैं वो मैं आपको बता दूं इस वीडियो लेक्चर के अंदर, इसलिए मैं इस वीडियो को आपके सामने लेके आ रहा हूं। ओके, चलिए हम डिस्कस करते हैं हमारे संविधान की क्या फीचर्स हैं, क्यों हमारा संविधान इतना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और क्यों इसको इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। देखो, पहला तो ये समझ लो कि constitution क्या चीज़ है। constitution एक बुक है, ठीक है, एक बेसिकली बुक है जिस बुक के अंदर भारत के अंदर कौन क्या कर सकता है, कौन क्या नहीं कर सकता, ये सब बताया गया है। मतलब राष्ट्रपति क्या कर सकता है, प्रधानमंत्री क्या कर सकता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या करेगा। ओके, तो ये सब चीज़ें हमारे किस में लिखी गई है, constitution के अंदर लिखी गई है। बहुत से लोगों को ये लगता है कि constitution के अंदर ये लिखा है कि भाई सजा कैसे दी, नहीं, ये आप ध्यान रखना, उसके लिए आईपीसी है। आईपीसी का काम होता है लोगों को, मतलब किसने क्या जुल्म किया उसकी सजा देना। ओके, तो आईपीसी इंडियन पेनल कोड, इसको आप constitution से कंफ्यूज मत होना, ये बिल्कुल ही डिफरेंट है। जबकि constitution में तो ये बताया गया है कि कौन व्यक्ति क्या काम कर सकता है और कौन व्यक्ति क्या काम नहीं कर सकता है। और इवन इसमें यह भी मेंशन किया हुआ है कि हमारी केंद्र सरकार क्या करेगी, राज्य सरकार क्या करेगी, लोकल गवर्नमेंट के पास क्या अथॉरिटी है, इवन आप क्या करोगे, आपके पास कौन से अधिकार हैं। तो ये जो सारे सवाल हैं इनका सोल्यूशन हमें कहाँ मिलता है, इनका सोल्यूशन हमें मिलता है indian constitution में, भारत के संविधान में। भारत का संविधान हमें बताता है कि हम क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। ओके, तो इस संविधान की क्या विशेषताएं हैं उसको पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली जो विशेषता हमें अपने संविधान के अंदर देखने को मिलती है वो है कठोर और लचीला। तो आप बोलोगे सर ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि कोई वस्तु कठोर और लचीला हो। बच्चों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैं फिजिकली बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं एक इस बुक के फीचर के बारे में बात कर रहे हैं। ओके, तो हम ये मैं आपको बता दूं कि कठोर हमारा संविधान क्यों है, लचीला हमारा संविधान क्यों है। जो फ्लेक्सिबल है, फ्लेक्सिबल को हम हिंदी में बोलते हैं लचीला। क्या बोलते हैं? लचीला, ध्यान रखना। तो हमारा संविधान लचीला क्यों है इसको मैं आपको बता देता हूँ। देखो, होता क्या है कि हमारा constitution, constitution आपको पता ही होगा, 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था, इंप्लीमेंट हुआ था। उसके बाद ये अब, अ, जब ये लागू हुआ तो 1950 से लेकर आज क्या आ चुका है, आज 2020 आ चुका है, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं, ठीक है, काफ़ी डिफरेंस है, ठीक है। उस टाइम अलग चीज़ें थी, आज अलग चीज़ें हैं। तो इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें बदलाव भी चाहिए, ज़रूरी है बदलाव, ओके, क्योंकि 1950 में जो रूल थे वो आज थोड़े बदल गए हैं। जैसे कि 1950 के टाइम पे इंटरनेट नहीं था, बट आज इंटरनेट है, तो उसके रिलेटेड कुछ हमें, अ, लॉ बनाने पड़ेंगे, कानून बनाने पड़ेंगे, constitution को अमेंड करना पड़ेगा, ओके। तो कहने का मेरा मतलब है कि हमारे संविधान, हमारा संविधान, हमारे संविधान का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब होता है कि जब भी हमें लगता है कि इसमें, आ, कुछ बदलाव लाना है, कुछ चेंज लाना है, कुछ संशोधन लाना है, तो हम इसको, इसके अंदर संशोधन ला सकते हैं, इसके अंदर वो बदलाव कर सकते हैं। इसीलिए हम अपने संविधान को क्या बोलते हैं, फ्लेक्सिबल, ओके। हमारा संविधान क्या है, लचीला संविधान है, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पर इस पर संशोधन किए जा सकते हैं, जो काफ़ी आसान होता है, ओके। क्या बोला मैंने, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं। हमारा constitution क्या है, फ्लेक्सिबल constitution है। वाई? क्योंकि जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम इसके अंदर अमेंडमेंट कर सकते हैं, इसके अंदर संशोधन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल के साथ इसको मैं समझाता हूं। देखो, हमारे, हमारे देश में आपको पता होगा वोट डालने की एज क्या है, 18 है। 18 एज का जो, अ, एक मैन है या, या मेल है या फीमेल है, वो वोट दे सकता है, ओके। तो बेसिकली ये एज पहले 18 नहीं थी, पहले ये 21 थी। क्या थी? 21 थी। 1989 में राजीव गांधी भारत के प्राइम मिनिस्टर थे, भारत के प्रधानमंत्री थे। उन्होंने क्या करा था, इस 21 एज को 18 कर दिया था, क्योंकि हमें ज़रूर, हमें लगा कि 18 साल का जो व्यक्ति है वो अच्छे से सोच सकता है, अपने डिसीजन ले सकता है, इसीलिए हमने इस, हमने क्या करा, इसको 21 से घटाकर 18 कर दिया था, ओके। तो ये हमारा संविधान क्या है, फ्लेक्सिबल है, काफ़ी ज़्यादा लचीला है, ओके। तो लचीला इन द सेंस समझ गए कि जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है तो उसको हम ज़रूरत के अनुसार इसके अंदर बदलाव ला सकते हैं, ये इसीलिए हमारा संविधान फ्लेक्सिबल है, लचीला है। अब बात करते हैं रिजिड की। रिजिड को क्या बोलते हैं हम, कठोर बोलते हैं, ओके, कठोर बोलते हैं। अब कठोर कैसे है, कठोर का मेरा इन द सेंस यहाँ पे आप फिजिकल मत लेना, कठोर का मतलब है कि जो प्रोसेस होता है ना चेंज करने का, मतलब जब हमने इसको 21 से 18 करा तो ये प्रोसेस काफ़ी मुश्किल होता है, ओके, इतना आसान प्रोसेस नहीं होता, ओके। मैं आपको बता देता हूं कि इसके लिए आपको जो लोकसभा और राज्यसभा होती है, जो लोकसभा और राज्यसभा है, लोकसभा में कितने मेंबर होते हैं? लोकसभा में लगभग आपके 545 मेंबर होते हैं। राज्यसभा में कितने मेंबर होते हैं? 245 मेंबर होते हैं। तो इन दोनों का आपको दो तिहाई बहुमत चाहिए। ओके, दो तिहाई बहुमत बहुत होता है। जैसे 545 की मैं बात करूं तो उसका दो तिहाई बहुमत कितना हो गया? लगभग थ्री सिक्सटी, थ्री सेवेंटी के अराउंड इसका दो तिहाई बहुमत हो गया। तो ये काफ़ी ह्यूज नंबर है, काफ़ी हाई नंबर है। तो हमारे संविधान को अमेंड करना, अमेंड तो हम कर सकते हैं, लेकिन जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। मतलब कि 245 में से लगभग दो तिहाई मेंबर, टू थर्ड मेंबर एग्री होने चाहिए इस प्रपोजल के लिए। तो इसी रीज़न से इसको, आ, इसको बेसिकली पूरा कर पाना आसान काम नहीं है, काफ़ी डिफिकल्टी इसमें हमें देखने को मिलती है। ओके, तो कहने का मेरा मतलब क्या था कि हमारे संविधान ने, हमारे संविधान में ये फीचर तो है कि हम इसको आ, मतलब इसको अमेंड कर सकते हैं, लेकिन जो प्रोसेस होता है उसको हम, वो क्या होता है, काफ़ी कठोर होता है, काफ़ी मुश्किल होता है। इसलिए हम क्या बोलते हैं, हमारा संविधान क्या है, रिजिड है, हमारा constitution कठोर है। ओके, समझ गए? तो हमारा संविधान क्या है, एक लचीला भी है और कठोर भी है। ये आप बात ध्यान रखना, very important for your exam perspective, understand. चलिए अब डिस्कस करते हैं फंडामेंटल राइट्स को। देखो, आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो कि हमारे पास फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल राइट है। तो ये फंडामेंटल राइट कहाँ से आए? तो ये फंडामेंटल राइट बेसिकली हमें constitution से मिलते हैं। constitution हमारे प्रोवाइड करता है हम, हमारे फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट कौन कौन से हैं उसको भी जरा देख लेते हैं। तो पहला फंडामेंटल राइट क्या है? राइट टू इक्विटी। सभी को इक्वल इक्वल ट्रीट किया जाएगा, उसकी कास्ट, जेंडर, रिलीजन के आधार पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार है हमारे पास, हम इजीली किसी भी जगह जा सकते हैं, किसी भी जगह रह सकते हैं, इंडिया के किसी भी कोने में जा सकते हैं, कुछ केसेस को छोड़कर, बाकी हमें फ्री फ्रीडम है, ठीक है, ठीक है। तो ये भी हमारा फंडामेंटल राइट के अंदर ही आता है। वैसे फंडामेंटल राइट से रिलेटेड एक चैप्टर है, सेपरेट चैप्टर है, उसको हम उसमें डिस्कस करेंगे। Chapter number two basically fundamental right से रिलेटेड है, उसमें हम इसको डिस्कस करेंगे। ओके, तो फंडामेंटल राइट के साथ सबसे बड़ी, जो सबसे अच्छी बात ये होता है कि अगर हमारे किसी भी मौलिक अधिकार का, किसी भी फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है, वॉयलेशन होता है, तो हम डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ओके, तो ये बहुत बड़ी बात है। सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करता है, हमारे फंडामेंटल राइट को सुरक्षित करता है। ओके, तो अब ध्यान रखना, इसीलिए हमारा जो constitution है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है। ओके, तो फंडामेंटल राइट, ये पॉइंट भी आप ध्यान रखना, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो फर्स्ट फ्लेक्सिबल और रिजिड constitution है हमारा। सेकंड फंडामेंटल राइट है जो कि किसके द्वारा प्रोटेक्ट होते हैं, जो प्रोटेक्ट होते हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अच्छा, फंडामेंटल राइट से रिलेटेड कुछ बातें हैं वो आप नोट डाउन कर लो, ये आपके लिए एग्जाम में आप लिख लो। पहले जरा मैं इसको इरेज कर दूं। ओके, चलिए, तो अब मैं फंडामेंटल राइट से रिलेटेड बेसिक बातें आप ध्यान रखना जो है आपको बता देता हूं मैं। तो ये फंडामेंटल राइट कौन से आर्टिकल है, कौन से आर्टिकल तक है, तो आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल थर्टी फाइव तक हमारे फंडामेंटल राइट हमें प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है, और संविधान के पार्ट थ्री में है। ओके, ये पार्ट थ्री क्या है, पार्ट फोर क्या है, ये सब मैं आपको आगे डिस्कस करूंगा। फिलहाल आप ये चीज़ ध्यान रखो, ठीक है, कि हमारे संविधान जो फंडामेंटल राइट है वो आर्टिकल 14 से आर्टिकल 35 तक है। ओके, और जो पार्ट, पार्ट थर्टी, पार्ट थर्ड में ये है। ओके, ये आप ध्यान रख सकते हो। ओके, तो ये ध्यान रखना, ये पार्ट फोर्टीन नहीं है, पार्ट ट्वेल्व है। ओके, वैसे 14 से शुरू होते हैं, लेकिन 12 और 13 भी एक फंडामेंटल राइट में ही गिना जाता है, इसलिए इसको भी हम इसको ऐड कर लेते हैं। एक्चुअली 14 जो आर्टिकल 14 है, यहाँ से हमारे एक्चुअल फंडामेंटल राइट शुरू होते हैं। ओके, बट वो ट्वेल्व और थर्टीन में थोड़ा सा दिखाया गया है कि, कि किस तरीके से इनको इंप्लीमेंट किया जाएगा, किस किस जगह पे इंप्लीमेंट हो गए, वो उसमें मेंशन्ड है, तो इसको भी हम इंक्लूड कर लेते हैं। तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो कि हमारे फंडामेंटल राइट आर्टिकल 12 से आर्टिकल 12 से आर्टिकल 35 तक है। ओके, अगला जो हमारे संविधान का फीचर है वो है डीपीएसपी। डीपीएसपी की फॉर्म क्या है? Directive principle of state policy. Directive principle of state policy Hindi में क्या बोलते हैं? राज्य के नीति निर्देशक तत्व। चलिए इसको मैं आपको आसान भाषा में बता देता हूं। देखो क्या है कि डीपीएसपी नाम से ही पता लग रहा है, डायरेक्ट करना, किसी को निर्देश देना। ये देखो लिखा भी है डायरेक्ट, निर्देश, डायरेक्टिव, किसी को डायरेक्ट करना। ओके, तो स्टेट जो एक स्टेट है, जैसे कि आपका जैसे कि आपका हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, गुजरात हो गया, तो वो स्टेट जो है उसको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए अपने लोगों के लिए, वो सब कहाँ पे लिखा हुआ है? वो भी हमारे CONSTITUTION में लिखा हुआ है। उसी को बोलते हैं DPSP, directive principle of state policy. अगर मैं आपको थोड़ा सा और इजी वे में बताऊं तो ये है कि एक राज्य जो एक स्टेट है वो अपने लोगों के लिए क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, क्या उनके लोगों के लिए अच्छा होगा, क्या अच्छा नहीं होगा, वो सब हमारे संविधान में लिखा हुआ है। कहाँ पे लिखा हुआ है? हमारे संविधान डीपीएसपी में लिखा हुआ है। अच्छा, डीपीएसपी कहाँ पढ़ते हैं? डीपीएसपी पढ़ते हैं पार्ट फोर्थ। हमारे संविधान का जो पार्ट फोर्थ है उसमें डीपीएसपी को हमने लिखा हुआ है और ये आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक शामिल है। आर्टिकल इक्यावन जो है, आर्टिकल 36 से आर्टिकल इक्यावन जो है, यहाँ तक हमारे डीपीएसपी लिखे हुए हैं। इसमें बेसिकली एजुकेशन पर फोकस दिया गया बच्चों के, ओके, शराब पर बैन लगाने की बात की गई, ओके, तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट, रोजगार देने की बात की गई। तो इसमें बहुत सी बातें लिखी गई है डीपीएसपी के अंदर जो कि स्टेट, स्टेट को अपने आ, लोगों के लिए करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको सबसे अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ इसका, mid day meal. Government school में क्या होता है, मिड डे मील की फैसिलिटी है वहाँ पे जो स्टेट है, इवन दिल्ली में तो ये फैसिलिटी है कि यहाँ पे जो स्टेट होता है वो गवर्नमेंट स्कूल में लोगों को जो आ, एट क्लास के स्टूडेंट होते हैं उनको आ, खाना प्रोवाइड करता है हर दिन, ठीक है। तो ये किसके अंदर आता है? ये आता है डीपीएसपी के अंदर आता है। किसके अंदर आता है? ये डीपीएसपी के अंदर आता है, ध्यान रखना। हर स्टेट के अंदर ये मिड डे मील की जो फैसिलिटी है वो डिफरेंट डिफरेंट है, ओके, तो आप ध्यान रख सकते हो। तो ये दिल्ली के अंदर तो ये है कि दिल्ली में आ, जो डीपीएस जो मिड डे मील की व्यवस्था है वो ये, ये कहीं ना कहीं किससे ली गई है? वो डीपीएसपी से ली गई, राज्य की नीति निर्देश तत्व से ली गई है, ये आप ध्यान रखना। तो डीपीएसपी समझ आ गया कि जो एक स्टेट है, एक पर्टिकुलर स्टेट है, उसे वो अपने लोगों के लिए क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, वो सब चीज़ें इसके अंदर बताई गई है। ओके, चलिए अगला डिस्कस करते हैं फेडरल CONSTITUTION, या इसको बोलते हैं संघवाद। हमारा जो देश है, हमारा जो सरकार है, हमारा जो CONSTITUTION है, बेसिकली उसने फेडरलिज्म को अपनाया है। फेडरलिज्म का मतलब क्या होता है? फेडरलिज्म का मतलब जहां पे पावर किसी एक सरकार के हाथों में ना होकर एक से ज़्यादा सरकारों के हाथों में होती है। तो आप इंडिया में देखो तो इंडिया में मोर देन वन गवर्नमेंट है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट भी है। हर स्टेट की अपनी अलग गवर्नमेंट होती है और सेंट्रल की एक गवर्नमेंट होती है। तो इससे क्या है कि हर स्टेट के पास, हर गवर्नमेंट के पास अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अलग काम होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट के पास अलग काम होते हैं। तो कहने का मेरा मतलब है कि हमारे देश में संघवाद का संघवाद बनाया गया है। संघवाद के द्वारा जितने भी गवर्नमेंट्स हैं उनके बीच में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। जैसे मैं आपको थोड़ा एग्जांपल दे देता हूं। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम बात करें आर्मी की, ओके, हम बात करें अपनी इंडियन आर्मी की, तो आर्मी किसके अंडर में आती है? आर्मी का आर्मी आती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में। ओके, वही मैं बात करूं पुलिस की, तो पुलिस किसके अंडर में आती है? पुलिस आती है स्टेट के अंडर में। For example Mumbai police, okay, Mumbai police Maharashtra government के अंडर में आती है, या Maharashtra police, sorry Maharashtra police, okay, Gujarat police, Haryana police, Punjab police, तो वो किसके अंडर में आती है? स्टेट के अंडर में आती है। लेकिन जो इंडियन आर्मी है वो सेंट्रल के अंडर में आती है। आपने सिर्फ इंडियन आर्मी ही सुना होगा, हरियाणा आर्मी नहीं सुना होगा। ओके, तो भारत के अंदर कुछ काम सेंट्रल गवर्नमेंट के फिक्स होते हैं और कुछ काम स्टेट गवर्नमेंट के फिक्स होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ। और भी थोड़ा सा एग्जांपल आपको दे देता हूं मैं, जैसे ट्रांसपोर्ट, लोकल ट्रांसपोर्ट, जो लोकल ट्रांसपोर्ट होते हैं वो भी वो किसके अंडर में आते हैं? वो स्टेट के अंडर में आते हैं। जैसे आपने लिखा जो दिल्ली की बसेज है उसमें क्या लिखा होता है? Delhi transport corporation, Haryana transport services, तो इस तरीके से लिखा होता है। तो जो लोकल ट्रांसपोर्ट है वो किसके अंडर में आता है? वो स्टेट के अंडर में आता है। और जबकि जो इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट जैसे कि इंडियन रेलवे हो गई, ओके, तो ये सब किसके अंडर में आते हैं? ये सब आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आते हैं, ठीक है, खासकर इंडियन रेलवे। तो ये मैं आपको समझा रहा था कि हमारे, हमारा जो constitution है फेडरल है, यहाँ पे दोनों गवर्नमेंट को बराबर पावर दे रखी है, इवन तीनों गवर्नमेंट को अलग-अलग काम दिए गए हैं। तीन गवर्नमेंट कैसे? एक होगी सेंट्रल गवर्नमेंट, अगली होगी स्टेट गवर्नमेंट और लास्ट होगी लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट बोले तो जैसे कि आप देखो गांव में ग्राम पंचायत होती है, जबकि जो हमारे दिल्ली जैसे नगर है, दिल्ली जैसे जो शहर है, यहाँ पे एमसीडी होता है। तो एमसीडी किसके अंदर आती है? एमसीडी आती है लोकल गवर्नमेंट के अंदर। तो इनके भी अपने काम होते हैं। एमसीडी का काम बेसिकली मेन क्या होता है? साफ सफाई का होता है, महानगर के अंदर साफ सफाई करना। तो इसी रीजन से हमारा constitution का फेडरल constitution है, इनमें सभी को पता है कि किसको क्या करना है किसको क्या नहीं करना, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है ये। ओके, और बाकी आपने आ, तीन लिस्ट पढ़ी होगी। तीन लिस्ट क्या है मैं आपको बताता हूं। जो तीन लिस्ट है वो आपने पढ़ी होगी। पहली जो लिस्ट है उसको ये इसको बोलते हैं सेंट्रल लिस्ट, फिर आती है आपकी स्टेट लिस्ट, फिर आपकी आती है कंकरेंट लिस्ट। तो स्टेट सेंट्रल लिस्ट में पहले 97 काम थे, लेकिन आज वो कितने हो चुके हैं? 102 हो चुके हैं। स्टेट लिस्ट में 66 काम थे जो आज 62 हो चुके हैं। कंकरेंट लिस्ट की बात करें तो उसमें 47 काम थे, आज बढ़ के कितने हो चुके हैं? 52 हो चुके हैं। ये आप ध्यान रखना। अब ये है क्या चीज़, देखो जो सेंट्रल लिस्ट होती है इसमें केवल सेंट्रल गवर्नमेंट काम कर सकती है। जो भी नाइन जो 102 काम है इसमें कौन कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। स्टेट लिस्ट में केवल स्टेट गवर्नमेंट काम कर सकती है और कंकरेंट लिस्ट में दोनों गवर्नमेंट काम कर सकती है, सेंट्रल भी और स्टेट भी। लेकिन चलती किसकी ज़्यादा है? सेंट्रल गवर्नमेंट की। ओके, जो मैंने आपको बताया था ना, जो आर्मी है वो सेंट्रल लिस्ट का पार्ट है और पुलिस किसका पार्ट है? स्टेट लिस्ट का पार्ट है। ओके, कंकरेंट लिस्ट में जैसे फॉर एग्जांपल एजुकेशन, एजुकेशन दोनों का पार्ट है, ठीक है। एजुकेशन को स्टेट भी प्रोवाइड कर सकता है और सेंट्रल भी प्रोवाइड कर सकता है, ये आप बात ध्यान रखना। ओके, तो इसलिए हमारा constitution क्या है? फेडरल constitution है, ये आप ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। ओके, अब बात करते हैं इंडिपेंडेंट जुडिशरी की। तो हमारे देश की जुडिशरी है, मेरे सब, मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है कि जो जुडिशरी है वो हमारे देश के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। और इवन हमारा जो, जो पार्लियामेंट होती है, कहीं ना कहीं जो संसद है उस पर भी कंट्रोल करती है हमारी जुडिशरी। देखो, अगर मान लो कि किसी के साथ अन्याय हो रहा है, मान लो सरकार ही किसी के साथ अन्याय कर रही है, तो वो व्यक्ति कहाँ जाएगा?
तो वो व्यक्ति जाएगा न्यायपालिका के पास, जुडिशरी के पास जाएगा। जुडिशरी भारत के भारत देश में एक ऐसा ऑर्गन है जो लोगों को न्याय देने का काम करता है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है, और इवन सरकार की जो पॉलिसीज़ होती है उनको तक, जो खराब पॉलिसीज़ होती है उनको तक रोकने का काम कौन करता है? हमारी जुडिशरी। ओके, तो हमारी जुडिशरी इंडिपेंडेंट कैसे, आप पूछ सकते हो सर हमारी जुडिशरी इंडिपेंडेंस कैसे हो गई? तो बच्चों हमारी जुडिशरी इंडिपेंडेंस इसीलिए है, एक तो जो इनका टाइम पीरियड टाइम पीरियड होता है वो फिक्स होता है, मतलब इनका जो इलेक्शन होता है वो फिक्स टाइम के लिए होता है, ये आप ध्यान रखना। सेकंड थिंग, इनकी सैलरी नहीं रोकी जा सकती, इनको सैलरी टाइम पे दी ही जाती है ना, उस पर फेरबदल भी नहीं कर सकते हैं। ओके, तो इनको मतलब इकोनॉमिकली भी ये मतलब मेंटली ठीक रहते हैं, ठीक है, क्योंकि सरकार ये भी तो कह सकती है भाई आप हमारे हमारे लिए डिसीजन दो, अगर हम आप हमारे लिए डिसीजन नहीं दोगे तो हम आपकी सैलरी रोक देंगे। तो गवर्नमेंट के पास इनकी सैलरी रोकने का कोई भी अधिकार नहीं है, इनकी सैलरी सरकार को देनी ही पड़ती है। तो हमारी जो जुडिशरी होती है उनका डिसीजन आखिरी होता है, उनके डिसीजन को नहीं बदला जाता है, क्योंकि जुडिशरी के पास हमारे देश में बराबर पावर दी गई है, पार्लियामेंट जितनी पावर इनके पास भी होती है। और जुडिशरी देखता है कि अगर मान लो सरकार ने कोई कानून बनाया, ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल के तहत आपको एग्जाम्पल देता हूं, चलो मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। जैसे सरकार ने एक कानून बनाया कि जो गर्ल्स है उनको क्रिकेट खेलने का अधिकार नहीं है। मैं जस्ट आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, आप इस एग्जाम्पल को समझिए। मान लो सरकार ने एक आ, कानून बनाया कि गर्ल्स को अधिकार नहीं है फुटबॉल खेलने का, ठीक है, क्या ये सही कानून है? बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि इससे क्या हो रहा है, वॉयलेशन हो रहा है हमारे फंडामेंटल राइट का, राइट टू इक्वालिटी का वॉयलेशन हो रहा है कहीं ना कहीं इससे। और मान लो सरकार के पास मेजोरिटी है बोथ हाउसेज में, जैसे कि लोकसभा राज्य दोनों में उनके पास मेजोरिटी है, तो वो बिल क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा, वो क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। बट क्या वो कानून भारत के लिए सही है? क्या वो कानून एथिकली है? क्या वो कानून कॉन्स्टिट्यूशनली है? नहीं, नेवर, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं साफ साफ देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है विद गर्ल्स। ओके, तो इसी रीजन से हमारी जो जुडिशरी है इनके पास एक पावर दी गई है जिसको हम बोलते हैं जुडिशियल रिव्यू। क्या बोलते हैं? जुडिशियल रिव्यू, बहुत इंपॉर्टेंट है। जुडिशियल रिव्यू को हिंदी में बोला जाता है न्याय पुनर्अवलोकन, न्याय पुनर्अवलोकन, ठीक है, ध्यान रखना। न्याय पुनर्अवलोकन या जुडिशियल रिव्यू के तहत क्या होता है कि जो इंडिपेंडेंट जो जुडिशरी होती है वो देखती है कि कोई कानून संविधान के अकॉर्डिंग है कि नहीं है। अगर वो कानून संविधान के अकॉर्डिंग नहीं होता तो जुडिशरी जुडिशरी क्या कर सकती है, जुडिशियल रिव्यू के तहत उस कानून को बर्खास्त कर सकती है, उस कानून को डिसॉल्व कर सकती है। तो इतनी ज़्यादा पावर दे रखी है जुडिशरी के पास, क्योंकि कहीं ना कहीं जुडिशरी एक ऐसा अंग है जो कहीं ना कहीं सरकार की जो ख़राब पॉलिसीज़ होती है उनको रोकने का काम कर सकती है। इसलिए जुडिशरी हमारे लिए क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इसलिए हमारी जुडिशरी है वो क्या है, इंडिपेंडेंट है। एक बात और, जुडिशरी जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, सीजीआई होते हैं, उनके, उनके अपॉइंटमेंट में भी सरकार का इतना इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। सरकार को आ, वही लोग, उन्हीं लोगों को चुनना पड़ता है जो न्यायपालिका उनको प्रेफर करती है। वैसे इसको हम और अच्छे डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 6 में कि जुडिशरी क्या-क्या है, इसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर अपने 6 के अंदर। अगला जो फीचर है हमारे संविधान का वो है चुनाव आयोग या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय चुनाव आयोग। बहुत से लोग उसको इतना प्रेफरेंस नहीं देते, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते, but as a being student of political science आपको ये पता होना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया या भारत के अंदर जो चुनाव होते हैं वो हमें जो तानाशाही कंट्री होते हैं उनसे अलग करते हैं। अगर इंडिया में चुनाव ही नहीं हुए, अगर इंडिया में चुनाव ही नहीं हो पा रहे हैं, तो क्या इंडिया में डेमोक्रेसी रहेगी? नहीं रहेगी। डेमोक्रेसी क्या हो जाएगी? ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए भारत का चुनाव आयोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण आयोग है जो कि भारत में चुनाव करवाता है, और सिर्फ चुनाव ही नहीं करवाता, चुनाव को स्वतंत्र करवाता है, निष्पक्ष करवाता है। निष्पक्ष का मतलब होता है कि किसी की साइड पार्शलिटी नहीं करता, मतलब जो जीतने वाला है उसको वही जीतेगा। ओके, यहाँ पे कोई पार्शियलिटी नहीं होती। ऐसा नहीं है कि सरकार इन पर दबाव डाल के अपने वोट ज़्यादा करवा ले, ऐसा नहीं हो सकता। हमारी जो, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होता है वो क्या काम करता है, वो इंडिपेंडेंट काम करता है और स्वतंत्र काम करता है। सेम इनके, इनके साथ भी वही होता है, इनकी जो सैलरी होती है वो भी फिक्स होती है, इनका टाइम पीरियड भी फिक्स होता है, इनको हटाना इतना आसान काम नहीं होता, क्योंकि सरकार इनको थ्रेटन कर सकती है कि भाई आप हमारे लिए काम करिए। ओके, तो जो, जो हाँ, भारत का चुनाव आयोग है वो ऐसा नहीं करता, जबकि वो क्या कराता है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराता है। बहुत से देशों में चुनाव तो होते हैं बट वहाँ पे जो चुनाव होते हैं वो फ्री एंड फेयर नहीं होते। सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल आप पाकिस्तान का देख सकते हो। पाकिस्तान में चुनाव तो होते हैं परंतु वहाँ पे फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते। वहाँ पे लोग वोट डालने हो जाते हैं, लेकिन जो उनकी आर्मी कहती है वही व्यक्ति जीतता है। अगर आपने पाकिस्तान के इलेक्शन को ऑब्जर्व किया होगा, अभी जो रिसेंटली हुए थे, तो आपने देखा होगा किस तरीके से जो, आ, अपोजिशन लीडर थे नवाज शरीफ, उनको जेल में डाल दिया गया और आज भी वो जेल में हैं। तो मेरा कहने का आपको सीधा सीधा मतलब ये है कि बहुत सी जगहों पे इलेक्शन तो होते हैं बट वहाँ पे जो इलेक्शन का जो ट्रांसपेरेंसी होती है या फिर स्वतंत्रता होती है वो हमें देखने को नहीं मिलती। एक और एग्जांपल रशिया, रशिया जैसी कंट्री में भी इलेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं फ्री, फ्री एंड फेयर नहीं होते। वहाँ जितने भी अपोजिशन लीडर्स होते हैं या तो उनको मार दिया जाता है या उनको कहीं ना कहीं आइसोलेट कर देते हैं। तो ऐसी प्रॉब्लम हमें देखने को हर जगह मिलती है। लेकिन भारत एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे इलेक्शन फ्री एंड फेयर होते हैं, जिनको जनता चाहती है चुनती है। अगर सरकार लोगों के लिए काम नहीं करती तो लोगों के पास इतनी पावर है कि वो सरकार को हटा सके। आपने देखा ही था कि 2014 में किस तरीके से कांग्रेस को सत्ता से उखाड़ फेंका था हमारी भारत की जनता ने। ओके, तो इसी रीज़न से हमारा election commission of India partiality नहीं करता, वो इंडिपेंडेंटली काम करता है और ये बहुत ही ज़रूरी है और ये भी हमारे संविधान का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। ओके, अगला जो पॉइंट है, अगली जो फीचर है हमारे संविधान का, वो है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, शक्ति का विभाजन। यहाँ पे शक्ति का विभाजन मैंने आपको इसलिए इस टॉपिक को लिखा है क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट मेरे को लगता है कहीं ना कहीं भारत के संविधान ने सबसे बढ़िया प्रोविज़न क्या किया है, शक्ति का विभाजन। शक्ति का विभाजन कहने का मेरा मतलब यहाँ पे ये है कि जो प्रेसिडेंट है उसके कामों को अलग किया गया, प्राइम मिनिस्टर के कामों को अलग किया गया, जुडिशरी के कामों को अलग किया गया। मतलब सब क्लेरिफाई कर रखा है कि कौन क्या काम करेगा और कौन क्या काम नहीं करेगा। सबको अपने दायरे दे रखे हैं, किसको क्या काम करना है और किसको क्या काम नहीं करना। इसी रीज़न से हमारे संविधान का सबसे कहीं ना कहीं मेन जो इंपॉर्टेंट फीचर है वो है शक्ति का विभाजन। मैं आपको एक एग्जाम्पल और देता हूं इसको समझाने के लिए। मान लो कि 10 लोग, 10 ग्रुप, एक 10 फ्रेंड सर्कल है, वो किसी पिकनिक में जा रहे हैं या वो किसी कैंप अटेंड करने जा रहे हैं दस, दो दिन का। ओके, तो अब क्या होगा कि मान लो कि अगर इन दस, इन दसों को ये नहीं पता होगा किसको क्या करना है, तो क्या वो सर्वाइव कर पाएंगे? नहीं, इम्पॉसिबल है। तो क्या करना पड़ेगा, तो इनको पहले डिवाइड करना पड़ेगा कि भाई दो लोग लकड़ी लाने का काम करेंगे, दो लोग टेंट ला, टेंट लगाने का काम करेंगे, दो लोग खाने की व्यवस्था करेंगे। तो इस तरीके से काम का डिवीज़न करना बहुत ज़रूरी है। यदि काम का डिवीज़न नहीं करा, जैसे मान लो कि किसी ने काम का डिवीज़न नहीं करा, तो क्या होगा, चार लोग लकड़ी लेने चले जाएंगे, एक बंदा टेंट लगा रहा होगा, एक बंदा आग लगा रहा होगा, तो क्या काम सही तरीके से हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आप इस केस को देखो तो इस केस में क्या है, तो बराबर काम को डिवाइड कर रखा है। जितना जितने लोग जिस काम के लिए चाहिए उतने लोगों को वहाँ पे, आ, डिप्लॉय किया है, इम्प्ल-, मतलब वहाँ पे उतने लोगों को काम दिया है। तो इसी रीज़न से ये काम काफ़ी अच्छा होगा। जबकि वही हम इसकी इस, इस अगर इस तरीके से डिवीज़न होगा, अगर इस तरीके से डिवीज़न होगा तो वो काम जो कैंप है वो सही तरीके से सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो हमारे constitution के अंदर सबसे अच्छी जो बात है वो है डिवीज़न ऑफ पावर। यहाँ पे जो पावर है उसको अच्छी तरीके से डिवाइड करा हुआ है ईच एंड एवरी ग्रुप को। फॉर एग्जांपल एग्जीक्यूटिव के पास अलग पावर है, जुडिशरी के पास अलग पावर है और हमारे विधायक के पास अलग पावर। विधायकों को बोलते हैं लेजिस्लेचर। ओके, तो एग्जीक्यूटिव मतलब कार्यपालिका, न्यायपालिका को बोलते हैं हम जुडिशरी और विधायकों को बोलते हैं हम लेजिस्लेचर। तो ये भी हमारे किसने, ये भी डिवीजन किसने कर रखा है, हमारे constitution ने कर रखा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हमें देखने को मिलती है। अब बात करते हैं रिटन constitution. हमारे भारत का संविधान एक लिखित संविधान है। हाँ, अगर मान लो कि इन फ्यूचर कोई हमें कमी लगती है तो हम देख सकते हैं कि हमारे संविधान के अंदर क्या सही है और क्या गलत है। ओके, और इवन मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि इसके अं-, इसको हम चेंज भी कर सकते हैं। हमारे संविधान में जब हमारा संविधान बनाया गया था तब उस दौरान उसमें कितने आर्टिकल थे मैं आपको बता देता हूँ, ये ध्यान रखना, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। 395 आर्टिकल थे, आज जो बढ़ के 450 के अराउंड हो चुके हैं। अप्रोक्स 450 आर्टिकल हमारे संविधान में आज हमें देखने को मिलते हैं। ओके, तो कहने का मेरा मतलब यहाँ पे ये था कि हमारा जो constitution है, रिटन रिटन constitution है, मतलब लिखित संविधान है भारत का संविधान। तो अगर यहाँ पे हमें कोई भी कमी लगती है तो इसको हम चेंज कर सकते हैं, इसको हम बदल सकते हैं। लेकिन बहुत से देशों के संविधान लिखित नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ब्रिटेन, ब्रिटेन का संविधान एक लिखित संविधान नहीं है, जबकि वहाँ पे जो परंपराएं पहले से चलती हुई आ रही है उन्हीं को फॉलो किया गया है। लेकिन हमारे भारत के संविधान को लिखित संविधान कहा जाता कहते हैं, क्योंकि हमारे देश में लिखित संविधान है जिसको आप इजीली पढ़ सकते हो और उसमें देख सकते हो क्या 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 उसमें फीचर दिए गए हैं। ये तो सिर्फ 8 ही फीचर आपको मिलता है, वैसे बहुत से फीचर हमारे संविधान के अंदर है। 6 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी 6 आप अच्छे से याद कर लो। ये आपके एग्जाम में 6 मार्क्स का क्वेश्चन ही आपसे पूछा जाएगा कि हमारे संविधान के अंदर फीचर क्या है। वैसे और भी फीचर है, इन फीचर को हम वैसे इस पूरी बुक में डिस्कस ही करने वाले हैं। अगर आपने अपनी बुक का टाइटल सही से देखा होगा तो आप साफ साफ लिखा हुआ है भारत का संविधान, indian constitution. तो हम पूरी बुक में indian constitution को पढ़ेंगे अच्छी तरीके से। बेसिकली indian constitution के जो मेन मेन फीचर्स है उनको हम डिस्कस करेंगे, किस तरीके से भारत का संविधान आ, आ, काम करता है, क्या क्या प्रोविजन है। आपको एक अच्छी क्लैरिटी मिल जाएगी कि किस तरीके से लोकसभा क्या है, राज्यसभा क्या है, प्राइम मिनिस्टर क्या है, प्रेसिडेंट क्या होता है, कैबिनेट क्या होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या होते हैं। ये सब जो, जो हम टर्म्स आजकल डेली न्यूज़ में सुनते हैं, ये क्या है, क्या चीज़ इनके अंदर होती है, तो ये सब आप जानोगे 11th क्लास के अंदर। इसीलिए 11th क्लास की जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल की जो बुक्स है, उसमें बेसिकली हमारा जो माइंड है वो हमारे कहीं ना कहीं एक तरीके से आ, कनेक्ट होना शुरू करता है हमारे देश के साथ। सबसे अच्छा तरीका है आप न्यूज़ सुनाओ। आप 11th क्लास में आ चुके हो तो आप न्यूज़ सुनिए, जो बेसिकली ज़्यादातर पॉलिटिक्स की न्यूज़ है तो वो सुनिए, तो आपको ये सब चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ धीरे धीरे ये आपको क्लैरिटी इसकी मिलती रहेगी। ओके, तो ये आज के यही लेक्चर था, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसलिए मैंने इसकी सेपरेट वीडियो बनाई है। ठीक है, आगे अगले लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे कि हमारा सब constitution की हिस्ट्री क्या रही, किस तरीके से बना, फिर हमने किस देश से क्या क्या बोरोड किया है, उधार लिया है, उधार लिया है कि नहीं लिया है, वो क्या कंट्रोवर्सी है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.